Hello everyone, welcome back to Letslearneveryone. जैसा कि Winters चल रही हैं, आप लोग एंजॉय भी कर रहे होंगे Winters को और कुछ लोग परेशान भी हो रहे होंगे Winters से। तो Winters को एंजॉय करते हुए और थोड़ा सा परेशान होते हुए Winters से क्यों ना कुछ लर्न भी कर लिया जाए। तो आज की वीडियो में लेकर आई हूँ idioms और phrases जो कि Winters से रिलेटेड हैं। करते हैं अपना वीडियो स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। फर्स्ट इडियम है ब्लैक आइस। ब्लैक आइस का मतलब होता है सड़क पर बर्फ़ की पतली परत। सर्दियों में जहाँ पर बर्फ़ वगैरह गिरती है, स्नो फॉल होता है, वहाँ पर रोड्स पर बर्फ़ की पतली परत जम जाती है, जिसको बोलते हैं black ice. Means a very thin coating of ice found on roads and sidewalks that is difficult to see. मतलब बर्फ़ की इतनी ज़्यादा पतली परत रोड्स पर जो कि दिखाई नहीं देती और जिसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस हो जाती है। इतनी पतली परत होती है कि ड्राइवर्स को ये दिखाई भी नहीं देती है और जिस वजह से ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस हो जाती है। एग्जाम्पल है, there may be black ice on the roads tonight, so drive carefully. आज रात सड़कों पर बर्फ़ की पतली परत हो सकती है, इसलिए वाहन सावधानी से चलाएं। तो ब्लैक आइस का मतलब होता है बर्फ़ की पतली परत जो कि रोड्स पर होती है और बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होती है। Next phrase is catch one's death. Catch one's death का मतलब होता है ठंड की वजह से बहुत बुरी तरह से सर्दी ज़ुकाम होना। जैसा कि मुझे हो चुका है ठंड की वजह से बहुत ज़्यादा सर्दी ज़ुकाम। आप लोग प्लीज़ केयरफुल रहिए, अपना ध्यान रखिए, गर्म कपड़े पहन कर रहिए। चलिए आगे बढ़ती है। कैच वंस डेथ का मतलब होता है to catch a very bad cold because you are not wearing warm और ड्राई क्लोथ्स। मतलब बहुत ज़्यादा ठंड में जब आप गर्म कपड़े नहीं पहनते हैं तो उसकी वजह से जब सर्दी जुकाम हो जाता है तो उसको बोलते हैं कैच वंस डेथ। एग्जाम्पल है, it is freezing cold outside so dress warm और you will catch your death. मतलब बाहर कड़ाके की ठंड है, बहुत ज़्यादा ठंड है, इसलिए गर्म कपड़े पहनो वरना तुम्हें सर्दी लग जाएगी, मतलब बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम हो जाएगा वरना तुम्हें। Next is bundle up. Bundle up का मतलब होता है गर्म कपड़े पहनना या गर्म कपड़ों से खुद को पूरी तरह से ढक लेना, खुद को या दूसरों को पूरी तरह से ढक लेना। तो bundle up means to wear enough clothing to keep very warm. मतलब अच्छी तरह से गर्म रहने के लिए गर्म कपड़े पहनना, वूलन क्लोथ्स पहनना या वूलन क्लोथ से खुद को पूरी तरह कवर कर लेना।
एग्जाम्पल है bundle up the children before they go to play outside in this shivering cold. इस कपकपाती ठंड में बाहर खेलने जाने से पहले बच्चों को अच्छे से गर्म कपड़े पहना दो, मतलब उनको गर्म कपड़ों से पूरी तरह कवर कर दो। नेक्स्ट है dead of winter. Dead of winter का मतलब होता है सर्दियों के बीच का समय जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है। जैसा कि अब टाइम चल रहा है, सर्दियाँ स्टार्ट हुई थी तो बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं थी और सर्दियाँ ख़त्म होंगी तब भी बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं होगी, लेकिन इस टाइम पर बहुत ज़्यादा सर्दी बढ़ चुकी है और ये Winters के बीच का टाइम है, मतलब मिडल का टाइम है। तो डेड ऑफ winter मतलब the middle of winter when it is very cold. सर्दियों के बीच का समय जब बहुत ज़्यादा सर्दी होती है। जब सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं तो बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं होती है और जब सर्दियाँ ख़त्म होती हैं तब भी नहीं होती है बहुत ज़्यादा सर्दी, लेकिन जो बीच का टाइम होता है उसमें बहुत ज़्यादा सर्दी बढ़ जाती है। एग्जाम्पल है waking up early in the morning for walk can be an unpleasant experience in the dead of winter. टहलने के लिए सुबह जल्दी उठना सर्दियों के बीच के समय में एक बुरा अनुभव हो सकता है। तो डेड ऑफ winter मतलब सर्दियों के बीच का समय। नेक्स्ट है वार्म अप। वार्म अप का मतलब होता है गर्म करना, आग वगैरह से गर्म करना या कपड़ों को पहनकर खुद को गर्म रखना। तो warm up means to become warm. Example है come over to the fire it will warm you up. आग के पास आओ यह तुम्हें गर्म कर देगा। नेक्स्ट है फ्रीज ओवर। फ्रीज ओवर का मतलब होता है जमा देना या बर्फ़ से ढक जाना। जब बहुत ज़्यादा सर्दी होती है तो आपने देखा होगा कि जो पानी होता है वो हल्का हल्का आइस की फॉर्म में आने लगता है, मतलब थोड़ी सी पतली पतली परत जम जाती है उस पर आइस की। परत मतलब लेयर आइस की बन जाती है उसके ऊपर, जहाँ पर बहुत ज़्यादा सर्दी होती है वहाँ पर। तो फ्रीज ओवर मतलब cover an area of water with a layer of ice because of low temperatures. मतलब लो टेम्परेचर्स की वजह से पानी के ऊपर आइस की पतली लेयर आ जाना। एग्जाम्पल है in winter the lake freezes over and we skate on it. सर्दियों में झील जम जाती है और हम उस पर स्केटिंग करते हैं, मतलब लेक का जो वाटर है वो आइस बन जाता है। नेक्स्ट है कोल्ड स्नैप। कोल्ड स्नैप का मतलब होता है अचानक से कुछ समय के लिए आई ठंड या छोटी अवधि की एकाएक आई शीतलहर। कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ थोड़े से टाइम के लिए बहुत ज़्यादा ठंड आ जाती है तो उसको बोलते हैं cold snap. Means a sudden short period of very cold weather. मतलब कुछ समय के लिए, एक शॉर्ट पीरियड के लिए बहुत ज़्यादा ठंड वाला वेदर या बहुत ज़्यादा ठंड।
एग्जाम्पल है, I am not prepared for the cold snap, all of my woollen clothes are still packed. मतलब मैं अचानक आई ठंड के लिए तैयार नहीं हूँ, मेरे सारे ऊनी कपड़े अभी भी पैक हैं। मतलब थोड़े समय के लिए जो अचानक से ठंड आई है उसके लिए मैं तैयार नहीं हूँ क्योंकि मेरे सारे ऊनी कपड़े अभी भी पैक हैं। तो कोल्ड स्नैप का मतलब होता है अचानक से कुछ समय के लिए आई ठंड। तो ये थे कुछ idioms और phrases जो कि Winters के लिए थे। आई होप आपको अच्छे लगे होंगे सभी idioms और आपके लिए यूज़फुल भी रहेंगे क्योंकि Winters चल रहे हैं तो हम लोग सर्दियों की बातें तो करते ही रहते हैं आपस में। तो आप इन Phrases और idioms को इंक्लूड करिए अपनी बातचीत में। और अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। जल्दी ही लेकर आती हूँ एक और नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो।